अब review tab देखेंगे ठीक है review tab है और यह design tab तो खस्तर पर design ठीक है तो यहाँ पर देखो अलग-अलग themes दिए हुए themes दिख रहा है सब इनको themes के नाम से जाना जाता है इनका आप use कर सकते हैं कैसे use करते हैं यहाँ पर click करोगे तो यह और सारे बहुत सारे themes आपको दिखाई देंगे और इन themes को cover पर use कर सकते हैं जब हम insert tab में जाके cover बनाते हैं किसी भी किताब का page बनाते हैं cover बनाते हैं तो उसमें इन सब चीजों का use किया जाता है ठीक है इसके बाद यहाँ पर उप्स design पर आते हैं और यह color है तो इसमें अलग-अलग color चूस किया जा सकते हैं जब हम page कla cover बनाते हैं तो उसमें alग-अलग color चूस किया जाते हैंriminal है यहां से paragraph spacing देख सकते हो कि paragraph में spacing कितनी रखनी है कि नहीं रखनी है जैसे मलों यहाँ पर कुछ लिखते हो देखा राम इस अब आए यह लिख दिया फिर नीचे आए फिर यहां पर श्याम इस फ्रेंड यह दो लाइन लिख दिया हमने ठेक है अब दोनों लाइन के बीच में कुछ तो जैसे लिख पर श्याम प्रश्ण थो यहां फिर पर हट वीख भीच इसों सेटिंग करना कैंए द्रैश्ण करसकोटा ए है कितना रखना है size तो वो size यहां से decide हो जागा जैसे 8 करना है तो यहां अगर 8 कर देते हैं तो और ok कर देते हैं तो यहां पर size इसकी छोटी हो जाएगी ठीक है लेकिन हम को original size रखनी है control jet करते हैं वापिस आते हैं फिर दिखाता हूँ यहां से अगर हम default पे जाए तो default पे बीच में gapping दिख रही है और इस gapping को reduce करना हो तो ऐसे आप कर सकते हैं इस पर click कर देंगे तो gapping reduce हो जाएगी किस tab में गया थे हम design tab में ठीक है इसके बाद से यहां effects दिए हुए है तो अलग-अलग effects आप design अगर बनाते है तो उस पर यह काम करते है ठीक है यहां पर आते हैं इसके बाद watermark पर यह खास चीज़ है watermark यह आपको office 365 में भी दिखेगा 2021 में भी दिख रहा है तो यह खास चीज़ है और यहां पर click करके watermark का फाइदा क्या है यह दो तरीकों से लगाया जाता है तो इसमें एक दिखा रहा है यह यहां पर watermark पर जब हम जाते हैं तो यह custom watermark पर जाएंगे और जैसे custom watermark पर जाएंगे तो यहां एक उपर दिखेगा no watermark और एक दिखेगा picture watermark और यहां दिखेगा text watermark तो अगर अब text watermark लगाना चाहते हैं तो टेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हैं और यहां पर by default asap करके दिखता है यहां पर ठीक है और इसका color भी बदला जा सकता है जैसे यहां से color हम चूज कर लें कुछ और red कर लें green कर लें कुछ भी कर लें जो color चूज करें कि उसी color में आएगा अगर color नहीं चू नहीं किया है तो asap ही लिखा हुआ आएगा apply पे क्लिक करते हैं तो दो तरीकों से apply हो सकता है एक तो horizontal और एक diagonal बाइडिफोल्ट डाइगोनल ही होता हम इसको diagonal ही रखेंगे और apply कर देंगे तो आप देखेंगे कि यहां पर asap करके लिखा हुआ आ जा रहा है आप इस पर लि दिखा हुआ दिख रहा है आपको इसके ऊपर यह चल रहा है और यह भी दिख रहा है और पीछे जो पी लिखा हुआ है वो भी दिख रहा है दोनों दिख रहा है तो इसे watermark आते हैं यह दो तरीकों से लगाया जाता है एक तो यह तरीका हो गया अब क्या केवल यहां पर के गए और इंटर कर दोगे तो यहां तुम्हारा नाम आ जाएगा अब इसका फाइदा यह है कि यहां पर अगर तुम टाइप कर देते हो जैसे मालो यहां पर हम एक कमांड चिला करके यहां पर बहुत सारा टेक्स इंसर्ट करते हैं तो यहां पर यह टेक्स तो दिखाई ही दे रहा है पीछे जो वाटरमार्क लगा हुआ है वो भी एकदम क्लियरली शो हो रहा है देखिए शो रहा है न दोनों चीज़े शो होंगी ठीक है यह फाइदा है वा वाटरमार्क पर आएंगे जैसे ही आएंगे तो उपर दिखेगा नो वाटरमार्क और उसके बाद दिखेगा पिक्चर वाटरमार्क तो इस पर टिक कर दीजेगा और यहां से अपने कंप्यूटर से कोई भी पिक्चर आप सेलेक्ट कर सकते हैं ठीक है अब यह ओफ लाइन हमें जाना है तो यहां से हम आप लाइन जा सकते हैं यहां पर देखेंगे कि इसी का एक वाटरमार्क इसके इंसर्ट हो जाएगा ठीक है और इसके उपर जो भी लिखेंगे न वो भी दिखाई देगा देखें यहां पर यह जो लिख रहे हैं वो भी यहां चल रहा है चुक है, अब मैं यहाँ पर अगर color change कर देता हूं इस सब का, यह दिखिए, यहाँ पर गए, और यहाँ से home tap पे जाके और यहाँ से color में बदल देता हूं तो यह जो लिखा हुआ, यह भी आपको show होगा ऐसा नहीं है कि show नहीं होगा, तो यह और फिर यहाँ से remove watermark पे click कर देना, यह remove हो जाएगा तो यह watermark का फाइदा है अब watermark कई बार यहाँ पर ऐसे भी लगा दिया जाता है, जैसे हमाली आपने यहाँ पर text watermark किया, और cbse कर दिया, cbse cbse, यह हो गया cbse और यहाँ से आप color change कर देते हैं, तो color में भी watermark आएगा तो यहाँ पर देखिए, यह color लगा देते हैं और यहाँ से अब इसको horizontal कर देख तक तो diagonal रहा अब horizontal कर देखिए, horizontal में ऐसे आएगा देखिए, इस तरीके से, देख रहे हैं तो यह watermark लगाने का तरीका है यह ways है, जिसके तरूँ आप watermark लगा सकते हैं, बहुत ही easily इसके बगली में, यहाँ पर दिया गया page color, तो अगर आप page का color बदलना चाहें, तो यहाँ से बदल सकते हैं अब जो color आप लेना चाहें, जैसे yellow color red color, green color जो भी color आप चाहते हूँ वो color यहाँ से लिया जा सकता है तो देखें, यह color ले लिया हमने ठीक है, page border दिया गया है click करिएगा अलग-अलग border आपको दिखाई पड़ेंगे आपको जैसा भी border लेना हूँ यहाँ से choose कर लिजेगा page border पे ही है हम, और यहाँ पे देखें यह वाला border चाहिए, कैसा border चाहिए कई बार क्या होता है, कि हमें resume अलग तरीके का बनाना होता है, तो हम इह सब का भी इस्तेमाल करते है, यह देखें, यह अलग-owanyग तरीके के border दिए गए है, तो आप इनको भी लगा सकते गए, ठीक है? इस तरीके तो यह जो भी आप बनाएंगे ना resume बनाएंगे या जो भी data बनाएंगे वो थोड़ा attractive दीखेगा आप इसको change भी कर सकते हैं ठीक है यह तो page का color है यह page border है आप यहाँ से change कर सकते हैं यह देखे यह border लगा लिजिए इस तरीके का तो यह ऐसा आएगा इसी तरीके से आप फिर change करना चाहें यह वाला नहीं चाहते हैं तो इसे none कर दीजिएगा यहाँ पर none का मतलब होता है कुछ भी नहीं और यहाँ पर width इसकी बढ़ा सकते हैं width तो width हमें मोटी रखनी है और यह वाला style में ठीक लग रहा है 3D वाला तो यह border लगा देंगे तो ऐसा border आ जाएगा थोड़ा सा मोटाई बढ़ गया है देखिए इसमें अगर इसको कम करना चाहते हैं तो यहाँ से जाके कम कर लेंगी जैसे यहाँ पर यह देखिए यह 2-1 बटा 4 PT हमने कर दिया है तो यहाँ पर इसको half PT से भी कम कर दें तो यह देखिए यह मोटाई घट गए इसकी यह जो आ रहा है न यह पूरी मोटाई घट जाएगी और यही होता है आपका page border चीक है इस तरीके से border वगरा लगाया जा सकता यहाँ पर और भी option आपको देखने को मिल जाते है जैसे full screen करना show tabs only यह सारे option है इनका use a hide quick access toolbar तो यहाँ पर quick access toolbar आता है इसको आप hide करना चाहिए तो hide भी कर सकते है ठीक है तो ऐसे ही आपको करना है ठीक है इसके बाद review tab के बारे में आपको बताया ही था यहाँ से spelling and grammar चेकाता है f7 shortcut की होती है thisaurus के बारे में बताया ही था यह thisaurus होता है synonym और इसकी shortcut की होती है shift f7 जैसे यहाँ पर friend है तो friend का synonym होता होगा परयावाची होता होगा तो आप shift के साथ f7 प्रेस कीजिए shift और function बटन f7 और देखिए यहाँ पर इसके synonyms खुल गए है देखिए यहाँ पर एक्वेटेंस है contact है collegious है associate है comrade है workmate है stranger है तो अलग-अलग चीज़ें यहाँ पर दिखाई पड़ रही है उसी का synonym दिखाई पड़ रहा है तो यह सारी चीज़ें मैंने आपको पहले ही बता दिया अगर आप translate करना चाहते है एक language से दूसरे language को तो यहाँ पर आपको online सुविधा यह मिल जाती है यहाँ पर translate language में ठीक है और अगर आप comment लगाना चाहते है किसी section पर जैसे माल लिजे कि आपको यह बात समझ में नहीं आ रही है कि provide का मतलब क्या होता है तो आप comment भी लगा सकते है यह new comment पर जाएंगे और यहाँ provide का मतलब बता देंगे ठीक है तो अब जैसे ही आप लगा करके यहाँ पर provide पर जाएंगे provide जहाँ भी लिखा हो पूरे इसमें कहीं भी provide अगर लिखा होगा तो अगर आप जाते हैं वहाँ पर तो यह comment आपको दिखाएगा ठीक है न तो इस तरीके से आप कर सकते है clear कोई दिक्कत हो तो बताईए जैसे यहाँ पर provide पर गए तो अब देखिए comment जो लगाया था उसमें दिखा रहा है न गिब यहाँ पर गिब लिखा हुआ आ रहा है ठीक है तो यह फाइदा है comment लगाने का ठीक है तो यही सारी चीजे हैं बाकी सारी चीजे मैंने इसमें बताई रखा है तो इसका revision करना है यह पूरा का पूरा tab मैंने बता दिया आपको कैसे use करना है क्या use करना है ठीक है इसको use करके देखिए यहाँ से word count कर सकते है जैसे इस line में कितने word आये हैं यहाँ पर जाएगा न तो word count का option दिलेगा तो click कर देजेगा तो again के बताएगा कि page 1 है और जो selected part है उसमें 4 ही word है जैसे count की जैसे 4 है 1,2,3,4 आ रहा है न characters कितने हैं तो characters पूरा दिखाएगा इसमें ठीक है इसके अलावा यहाँ पर with space space के साथ कितने character हैं वो दिखाएगा बिना space के कितने character हैं वो भी दिखाएगा paragraph दिखाएगा line भी दिखाएगा अगर आप 4 line select कर लेते हो तो line देखो इसमें 4 line select किया हमने और 4 line select करने के बाद word count पे जाते हैं तो यहाँ line कितना बता रहा है 4 line बता रहा है न तो line भी उसी ही साब से बताएगा ठीक है समझा ही बात